दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Welcome to MAHESH ACADEMY YouTube channel. यहाँ पर KVS की अगर हम बात करें तो आपका जब हम पर्यावरणीय अध्ययन या पर्यावरणीय, पर्यावरणीय विज्ञान की बात करते हैं तो यातायात एक आपका टॉपिक आपको देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग से हम आपको बता दें कि एकदम थ्योरी आपका टॉपिक वाइज हम यहाँ पर लेकर के चल रहे हैं। एक एक आपके जो भी प्रकरण हैं उन्हें हम यहाँ पर स्पष्ट कर रहे हैं, क्लियर कर रहे हैं आपके लिए। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आज का हमारा टॉपिक जो है वो है Transport यानी यातायात क्या होता है। इसके पहले हम फैमिली के बारे में, रिलेशन क्या होते हैं, फ्रेंड्स क्या होते हैं, वाटर क्या है आपका, शेल्टर क्या है, ये सारे टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं। KVS EVS 2022 नाम की प्लेलिस्ट है, उसे आप ज़रूर देखिएगा, वहाँ से आपको सारे प्रीवियस वीडियोज़ जो है वो मिल जाएंगे। यहाँ पर हम आपको बता दें, जब हम बात करते हैं CTET के एग्ज़ाम को लेकर के, तो बहुत सारे सवाल आपके Transport यानी यातायात से पूछे गए हैं। किस साल में कितने सवाल पूछे गए हैं, 2011 से लेकर के जब हम बात करते हैं अलग-अलग वर्षों में, तो आप अच्छी तरीके से अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि कब कितने कितने आपके क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए हैं। जैसा कि आप सभी को ज्ञात होगा कि जब जब हम बात करते हैं KVS को लेकर के, तो उसका आधार जो है वो आपका CTET ही है। CTET का आप EVS syllabus देखिएगा और आप KVS का देखिएगा, सेम चीज़ें हैं, बिल्कुल सेम टू सेम आपका एक एक टॉपिक वही मिलेगा। तो KVS में भी बिल्कुल ऐसे ही सवाल आपके जो है वो बनेंगे, पूछे जाएंगे। एकदम नए सिलेबस के हिसाब से यहाँ पर हम आपका जो भी है, आ, जो भी टॉपिक है वो कंप्लीट करवा रहे हैं। तो बिना किसी देरी के चीज़ों को शुरू करते हैं। कमेंट सेक्शन एक ज़रूर की कर दिया करिए ऐसे में कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है, कुछ और सुधार करने की ज़रूरत है तो भी कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करें। यातायात के अंतर्गत सामान्य यात्रा के साथ परिवहन को भी शामिल किया जाता है, ये चीज़ ध्यान रखने की ज़रूरत है। मतलब Transport की अगर मैं बात करूं तो एक जो सामान्य यातायात है, एक परिवहन। अब इसमें बात आती है कि किस तरीके के आपके परिवहन या यातायात के जो साधन हैं वो हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे सड़क मार्ग है, रेल मार्ग है, जल मार्ग है और वायु मार्ग, यही होता है ना, यही आपके चार मार्ग आपको देखने को मिलते हैं। सड़क की बात करें हम, रेल की बात करें, वैसे भी तीन ही हैं, रेल है, जल है, वायु है। जैसे आप बात करते हो ना थलमंडल, जल, वायुमंडल, जलमंडल, बिल्कुल वैसा ही। तो रेल वाली जो चीज़ है वो आपके कहीं ना कहीं स्थल से ही रिलेट कर जाएगी, सड़क भी स्थल से ही रिलेट कर जाएगा। तो अब बात आती है यहाँ पर जब हम सड़क मार्ग को डिफाइन करने चलते हैं, कहते हैं आपका कि यातायात साधनों के रूप में सड़क मार्ग यानी कि रोडवेज़ का विशेष योगदान है। यहाँ पर ये कहते हैं किसी भी निकट गंतव्य की अगर हम बात करें, यानी कि जो हमारा नियरेस्ट डेस्टिनेशन होता है, वहाँ पर पहुँचने के लिए हम रोड ही जो है सबसे अच्छे साधन के रूप में हमारा होता है, जो हम चुन करके जाते हैं, उसे यूज़ में लेकर के आते हैं। सड़कें आपकी पक्की भी हो सकती हैं, कच्ची भी हो सकती हैं, दोनों ही प्रकार की होती हैं। मैदानी क्षेत्रों में सड़कों का घना जाल बिछा हुआ है। ये भी आप जानते हो कि मैदानी इलाकों में जो सड़कें हैं सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिलेंगी। मरुस्थल की बात की जाए, वनों की बात की जाए, ऊंचे पर्वतों की बात की जाए, तो वहाँ पर भी हमें सड़कें देखने को मिलती हैं। लेकिन वहाँ पर जैसा मैदानी क्षेत्रों में जो एक तरीके से उनकी उनका जो जाल है उससे कम हमें देखने को मिलेगा। अगर हम पर्वतीय क्षेत्रों की बात करते हैं, वनों की बात करते हैं, आपसे कहते हैं हिमालय पर्वत पर मनाली लेह राजमार्ग जो है विश्व के सबसे ऊंचे सड़क मार्गों में से एक है। तो क्वेश्चन यहीं से बनना आपका शुरू हो जाता है, जैसे ये जो बात यहाँ पर इन्होंने बताई हुई है। भूमिगत सड़कों को भूमिगत मार्ग यानी कि सब वे बोलते हैं। बड़े बड़े शहरों में फ्लाईओवर उत्थित संरचनाओं के ऊपर बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर फ्लाईओवर की अगर मैं बात करूँ तो क्या होता है, आपको जैसे ट्रैफिक वगैरह कम करने को लेकर के हो गया, आपको बगल से जो रोड ऐसे में निकाली जाती है कि कहीं से भी आप अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचने में आपको देरी ना हो, तो ये सारे चीज़ों को देखने के लिए फ्लाईओवर जो है वो देखने को मिलते हैं, उनका निर्माण होता है। आप एन सी ई आर टी की किताब को उठाओगे थ्री फोर फाइव, आप देखोगे एग्जैक्टली बिल्कुल ऐसी ही चीज़ें एन सी ई आर टी का है। आप जो ये नोट्स जो हमारे तैयार किए गए हैं, जो हम प्रोवाइड भी करते हैं, आपको देते हैं, एक एक चीज़ें एन सी ई आर टी की लिखी गई हैं, सारा कुछ आपको एन सी ई आर टी का ही मिलेगा। आपसे कहते हैं कि यहाँ पे भारत में अनेक राष्ट्रीय राजमार्ग आपको देखने को मिलेंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग भी हैं आपके और राज्य वाले भी हैं, मतलब आपका जो नेशनल हाईवे होता है वो भी है और स्टेट हाईवे भी आपको देखने को मिलेंगे। भारत में एक्सप्रेस वे का निर्माण जो है वो नवीनतम है, आपने इसके बारे में ज़रूर सुना होगा। आगरा एक्सप्रेस वे की बात करें, पूर्वांचल एक्सप्रेस वे की अगर हम बात करें, ठीक है, ये क्या होता है आपका, मतलब आप ये समझिए नेशनल हाईवे से भी बढ़ करके एक्सप्रेस वे, आप बहुत आसानी से तेज़ी से आप वहाँ पर जो है जा सकते हैं, अपने गंतव्य स्थान तक आप पहुँच सकते हैं। भारत में सड़कों की सक्षमता के आधार पर इन्हें छः भागों में बांटा गया है। तो कौन-कौन से भाग है भाई? यहाँ पर ये कहते हैं स्वर्णिम चतुर्भुज महा। देखिए अब ये महाराजमार्ग जो है ये किनको किनको मिलाता है, ये सवाल भी आपका पूछा गया है। दिल्ली है, कोलकाता है, मुंबई है और चेन्नई है। दिल्ली को जोड़ने वाली छः लेन वाले महानगर जो है वो राजमार्ग सड़क परियोजना है। ऐसे में महानगर राजमार्ग सड़क परियोजना बोलते हैं इसे। कहते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग भारत के राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि एन एच ए आई करके लिखा हुआ है, एन एच ए टी हो गया है वो, दरअसल आई है ये आपका, ठीक है। National highway authority of India बोलते हैं इसे, उसके अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आती है। आपसे कहते हैं कि पूरब पश्चिम और उत्तर दक्षिण गलियारा जो है उसका विशेष भाग है। ये पूरब पश्चिम जो गलियारा है यानी कॉरिडोर, वो पोरबंदर से लेकर के सिलचर और उत्तर दक्षिण को लेकर के अगर हम ऐसे में बात करते हैं तो ये गलियारा आपका श्रीनगर से कन्याकुमारी को जोड़ता है। आप झांसी देखते होंगे एक बीच में आपको देखने को मिलता है, बाकी ये पूरा पश्चिम गलियारा और आपका उत्तर दक्षिण गलियारा जो है किसको किसको जोड़ता है, वो चीज़ यहाँ से आपको क्लियर हुई होगी। राष्ट्रीय राजमार्ग की अगर हम ऐसे में बात करते हैं, जो नेशनल हाईवे होते हैं वो बड़े-बड़े दूरस्थ स्थानों को आपस में जोड़ते हैं। कहते हैं ये प्राथमिक सड़क तंत्र हैं जिनका निर्माण और रखरखाव कौन करता है, सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट जो है वो करता है। किसकी, जब हम national highway authority of India है, जब हम नेशनल हाईवेज़ को लेकर के बात करते हैं। वहीं जब हम राज्यों के राजमार्ग को लेकर के बात करें तो ये राज्य की राजधानियों को जिला मुख्यालयों से जोड़ने वाली जो सड़कें होती हैं वो राजमार्ग होती हैं। ऐसे में मतलब राज्य राजमार्ग होती हैं, ठीक है, स्टेट की हाईवेज होती हैं वो।
राज्य तथा केंद्र शासित क्षेत्रों में इनकी व्यवस्था तथा निर्माण का दायित्व राज्य के सार्वजनिक निर्माण, यानी कि देखिए यहाँ पर पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी के द्वारा होता है। ये क्या है? सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, ये सेंट्रल का है और इसे पीडब्ल्यूडी करके हम सिंपली बोल देते हैं। तो ये चीज़ यहाँ से आपको क्लियर हुई होगी। कहते हैं जब हम जिला मार्ग में सड़कों को लेकर के बात करते हैं तो जिले के विभिन्न प्रशासनिक केंद्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ती है। इन सड़कों की व्यवस्था का उत्तरदायित्व तो किसका होता है? जिला परिषद का होता है। आगे कहते हैं अन्य सड़कें इस वर्ग के अंतर्गत वह सड़कें आती हैं, मतलब अगर मैं बात करूं जैसे आप अलग अलग छह प्रकार की सड़कों के बारे में हमने बोला ना, तो वही समय इस समय हम पढ़ रहे हैं। ये क्या कहते हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र है, गाँवों को शहरों से जोड़ती हैं। आपने प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना सुना होगा, जहाँ पर जो आपकी गिट्टी या बजड़ी डाली जाती है, बहुत छोटी छोटी होती है, बहुत ही शानदार सड़क होती है वो, जो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना वाली होती है, ठीक है, ये आपको पता चला। फिर बात आती है सीमांत सड़कें, ठीक है, सीमांत सड़कें कहाँ पर हैं? जब हम बात करते हैं बॉर्डर एरिया को लेकर के, तो यहाँ पर इसके निर्माण की जो बात होती है, जो जिम्मेदारी होती है, वो सीमा सड़क संगठन, ध्यान दीजिएगा, ये आपका बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन होता है, उसके द्वारा सब कुछ चलता है, उसके द्वारा नियंत्रित होता है। काम कौन, ये किसके अंतर्गत आता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है, जो देश के सीमांत क्षेत्रों को, खासकर जो हमारे इंटरनेशनल बाउंड्रीज़ हैं, उनके आसपास सड़क बनाने और उनके देखरेख का काम करता है। इसकी स्थापना 1960 में हुई थी, ये बात भी यहाँ से नोट करिएगा। तो ये चीज़ ध्यान रहे, वहाँ पर आपका पीडब्ल्यूडी, वहाँ पर आपका जिला परिषद, वहाँ पर आपका जो सेंट्रल पीडब्ल्यूडी है, ये सब कोई काम नहीं आते हैं, जो भी होगा वो बीआरओ के अंतर्गत होगा, ठीक है। अब देखिए इस समय जब हम भारत चाइना बॉर्डर को लेकर के बात करते हैं तो बीआरओ कहीं ना कहीं डेली कुछ ना कुछ काम वहाँ पर चल रहा होता है, जैसे आपके अपने क्षेत्रों में सड़कों पर काम चल रहा होता है। सड़क परिवहन से संबंधित कुछ प्रमुख तथ्य हैं यहाँ पर। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी फोर है, ये श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। कुल लंबाई इसकी 3745 किलोमीटर है। आप देखोगे पूरा का पूरा जोड़ता हुआ नॉर्थ से लेकर के साउथ तक N H forty four, N H seven करके बोलते थे, तो ये पूरा का पूरा जो है वो फैला हुआ है। कहते हैं सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग जो है N H forty seven A है। कौन सा? N H forty seven A. ये आपका क्या है, इसे N H nine six six B भी के नाम से जाना जाता है। और ये कहाँ तक है, इसका विस्तार जो है वो तीन किलोमीटर है। जब हम कुडानूर से वेलिंगटन द्वीप की बात करते हैं तो ये हमें वहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए ये बात हो गई सबसे छोटे और सबसे बड़े। जब हम नेशनल हाईवेज़ की बात करते हैं, भारत का सबसे प्राचीन सड़क मार्ग जो है वो शेरशाह सूरी मार्ग है, जिसे हम जीटी रोड के नाम से भी जानते हैं। ये N H one, N H two और एन एच नाइन्टी वन को मिला करके बनती है। देख लीजिए जीटी रोड क्या है, N H one, N H two को अगर हम बात करें और एन एच नाइन्टी वन को मिला करके जो है ये बनती है। कोलकाता से अमृतसर के बीच हमें देखने को मिलेगी ये, कहाँ से? कलकत्ता से लेकर के अमृतसर पंजाब तक। विश्व की सबसे ऊंची सड़क मनाली लेह राजमार्ग है। लद्दाख के ज़्यादातर लोग ट्रॉली का उपयोग करते हैं। सबसे लंबा सड़क पुल महात्मा गांधी सेतु देखिए पटना बताया हुआ है। तो यही सारे से क्वेश्चन जो है वो आपके निकल करके आते हैं, एनसीईआरटी फैक्ट जो आपके यहाँ पर बताए हुए हैं। अगर हम भारत के मानचित्र को देखें यहाँ पर, तो जैसा कि मैंने आपको बोला कि श्रीनगर से लेकर के आपका एन एच फोर्टी फोर यहाँ से शुरू होता है और ये पूरा आप देखोगे पूरा जो है ये यूपी, यूपी की कहाँ से, ललितपुर से होता हुआ ये बिल्कुल यहाँ पर घुसा हुआ, यहाँ से ये जो एंटर किया हुआ है यहाँ से लेकर के पूरा भोपाल और ये होता हुआ कहाँ तक जाएगा आपका तेलंगाना, हैदराबाद, आंध्र प्रदेश, बेंगलुरु। इधर की बात करें तो ये आपका तमिलनाडु नीचे तक जा कर के पूरा एन एच फोर्टी फोर जो है वो आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये जो मैप दिया हुआ है आप एक बढ़िया सा एक स्क्रीनशॉट यहाँ से ले सकते हैं और इसकी स्टडी आप कर सकते हैं। एकदम नया मैप है आपका, जहाँ पर आपको श्रीनगर, जम्मू कश्मीर दोनों अलग-अलग आपको देखने को यहाँ पर मिल रहे होंगे। ठीक है, जब आपके नए फॉर्मेशन को लेकर के बात करते हैं अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेशों का। ठीक है, चलिए बाकी मैंने आपको बोला इनमें कई सारे आपके राज्य और राजधानी दोनों ही चीज़ें बताई हुई हैं। राज्य बताया हुआ है, राजधानी भी इसमें जो है वो मेंशन किया हुआ है। आगे चलते हैं आपको लेकर के उपरोक्त मानचित्र में दिए गए विवरण के आधार पर कहते हैं किस राज्य की सीमा किससे मिलती है और कौन किसके उत्तर और दक्षिण में है। ये बात तो आप बहुत अच्छी तरीके से यहाँ से समझ गए होंगे। ठीक है, जो यहाँ पर बताया गया है इस मैप में। आगे कहते हैं हमें यह भी ज्ञात होता है कि <clears throat> शहर से सड़क और रेल मार्ग द्वारा किसी दूसरे सड़क जाएंगे। अब देखिए कहने का मतलब ये है अगर हम किसी भी स्टेट से किधर की भी तरफ जाएंगे तो हमारे ईस्ट में क्या पड़ेगा, हमारे वेस्ट में क्या होगा, नॉर्थ में क्या होगा, साउथ में क्या होगा। यहीं से सवाल आपके पूछे जाते हैं जब हम ईवीएस के Transport वाले सेक्शन से क्वेश्चंस की बात करें। कहते हैं दूरी है, दिशा है, यहाँ पर सापेक्ष समुचित जानकारी जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है कि स्थान क्या है, उसकी दूरी क्या होगी, उसकी दिशा क्या होगी। आगे कहते हैं भारत में उनतीस राज्य और सात के सात केंद्र शासित प्रदेश है, तो ये थोड़ा सा अपडेट कर लीजिएगा। आपके स्टेट्स जो है वो ट्वेंटी नाइन है और केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं, आठ है। जो अपने पड़ोस के पाकिस्तान की अगर हम बात करें, भूटान, नेपाल, अफगानिस्तान, म्यांमार, चीन, बांग्लादेश जैसे स्थलीय देश और श्रीलंका और मालदीव की अगर हम बात करें तो इनसे समुद्री सीमा से जो है वो जुड़ा हुआ है। देखिए स्थलीय सीमा किसके किसके साथ में है वो भी यहाँ पर इन्होंने बताया है। ठीक है, और आपका जब हम बात करते हैं समुद्री सीमा को लेकर के तो वो किसके साथ में है ये भी इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो जो अभी आप पढ़ रहे थे, हम आपको कहीं ना कहीं सड़क मार्ग पढ़ा रहे थे, ऐसे में अभी रेल मार्ग के बारे में हम बात करेंगे। रोडवेज, रोडवेज के बाद में अब रेलवेज की बात आई है। कहते हैं के द्वारा तीव्रता से एवं कम खर्चे में लोग आवागमन जो है वो कर सकते हैं। भारी सामान को लेकर के बात करें तो आप जब आप Transport देखिए, सबसे सस्ते Transport की अगर हम बात करें तो आज भी आपका रेलवे ही है, आपको अच्छे से पता होगा। आप देख लीजिए, बगल में जाना है उसकी बात अलग है, ठीक है। आप जो है हो सकता है जैसे मैं बात करूँ कि जब हम अपने गाँव से बात करते हैं, अपने गाँव से हम सिटी की तरफ जाते हैं तो वो दूरी लगभग 20 किलोमीटर की है। कितना है? 20 किलोमीटर। उसका दाम कितना है आपका? 20 रुपये, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। हो सकता है ये 20 किलोमीटर आपको जो है अट्ठारह रुपये सत्रह रुपये में भी आपको ट्रैवल करवा दे। यहाँ पे जब हम, अच्छा इसी में क्या है, एक रेलवे स्टेशन आपका 10 किलोमीटर पर भी है, लेकिन उसका प्राइस कितना है, वो भी 20 रुपये है। ये छोटे उसके लिए आप रोडवेज़ का प्रयोग करते हो, लेकिन जब हम लंबे उसकी बात करते हैं, आप कभी देखिएगा लंबे लंबे किराए की जब हम बात करते हैं, आप यहाँ से लखनऊ से हम दिल्ली जाने की बात करें तो आप दो सौ रुपये में ट्रेन से पहुँच जाओगे, और बस की बात करो तो पाँच सौ सात सौ रुपये कम से कम आपके बस के आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। तो आगे कहते हैं कि वाष्प के इंजन की खोज और औद्योगिक क्रांति ने रेल परिवहन के तीव्र विकास में सहायता की, कालांतर में डीजल और विद्युत इंजनों के रूप में। चलिए बहुत अच्छी बात है। पिछले 150 वर्षों से भी अधिक समय से भारतीय रेल एक महत्वपूर्ण समन्वयक के रूप में जानी जाती थी, जानी जाती है। शुरुआत कब हुई? अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच में। यहाँ पे जब हम बात करते हैं कितने किलोमीटर, ध्यान दीजिएगा, मुंबई से थाने, यही समझ में आएगा कि आप वीडियो पूरा देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वो दूरी कितने किलोमीटर की थी। अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच में पहली रेल चली, तो वो किलोमीटर में बताइएगा दूरी कितनी थी, ठीक है, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। भारतीय रेलवे देश की अर्थव्यवस्था, उद्योगों और कृषि के तीव्र गति से विकास के लिए उत्तरदायी है। ये बात बिल्कुल सही है। हमारे अगर इकोनॉमी को लेकर के बात करें, इंडस्ट्रीज़ हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, किस तरीके से बड़े-बड़े उद्योग, आप देखिए बड़े-बड़े ट्रकों की बात करें, बड़े-बड़े आपकी जो गाड़ियाँ होती हैं, सेना के बात करें या किसी और उसमें बात करें, हम तेल को लेकर के बात करें, सब परिवहन में आप किसको यूज़ में लेकर के आते हो, यही रेलवेज़ को आप यूज़ में लेकर के आते हो। जोन को लेकर के बताया है, गोरखपुर आपका सबसे लंबा 1.3 किलोमीटर सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर सबसे लंबा रेल मार्ग जो है वो डिब्रूगढ़ आसाम से लेकर के कहाँ तक है आपका, कन्याकुमारी तमिलनाडु के बीच में। और हम आपको बता दें इसकी लंबाई चार हज़ार दो सौ छियासी किलोमीटर है और ये विवेक एक्सप्रेस जो है वो क्या करती है, इसको कंप्लीट करती है, जोड़ती है। टिकट और समय सारणी को लेकर के बात करें तो यहाँ पर यात्री को टिकट लेना पड़ता है। टिकट भी दो प्रकार के होते हैं, एक आरक्षित होता है, रिजर्व होता है, एक आपका रिजर्व नहीं होता है, अनारक्षित जनरल टिकट जिसे बोल देते हो, ठीक है। अनारक्षित टिकट की अगर यात्रा के बारे में हम बात करें तो आपसे ये पूछा जाता है, सवाल में आपने CTET में देखा होगा कि उस टिकट पर क्या क्या टिकट पर क्या क्या चीज़ें मेंशन्ड होती हैं, ये आपने पढ़ा होगा। तो यात्रा की तिथि है, समय और आरक्षण की तिथि और समय, ये होता है जी, बहुत अच्छी बात है।
आगे क्या कहते हैं आपसे <clears throat> कि परिवहन संबंधी साधन का नाम और संख्या इसमें है, यात्रा प्रारंभ और समाप्त करने का समय और दिनांक मेंशन होने के बाद। आगे क्या कहते हैं, गंतव्य स्थान के बीच की दूरी को लेकर के, लिंग, वयस्कों की संख्या कितनी कुछ है, श्रेणी, कोच संख्या, बर्थ सीट संख्या, टूल किराया, आरक्षण शुल्क के साथ में, ठीक है। तो ये सारी बातें जो है वो आपको देखने को मिलेंगी। कुछ बातें और दी हुई हैं रेलवे से संबंधित कुछ तथ्य हैं यहाँ पर। कहते हैं कि कोंकण रेलवे मुंबई से मैंगलोर के बीच में चलती है। कोंकण कहाँ से कहाँ चलती है? ये रेल आपकी मुंबई से मैंगलोर के बीच में। ये आपको कर्नाटका में जगह मिलेगी, ये बैंगलोर नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये मैंगलोर है। ओके, आगे आपसे क्या कहते हैं कि जिसकी लंबाई आपको कितनी मिलेगी, सात सौ साठ, सेवन सिक्सटी किलोमीटर्स है। इस मार्ग पर सैकड़ों सैकड़ों पुल और सुरंगें हमें देखने को मिलती हैं। जम्मू बारामूला की बात की जाए तो इस रेल मार्ग की जो लंबाई है 342 किलोमीटर है। प्रमुख स्टेशन में उधमपुर है, कटरा है, काजीगुंड करके है, श्रीनगर और बारामूला। माउंटेन रेलवे भारतीय पर्वतीय क्षेत्र में संचालित होती है। टॉय ट्रेन आपने सुना होगा, बहुत अच्छे से आप जानते होंगे। और टॉय ट्रेन में कौन कौन सी हैं तो उनमें आपने दार्जिलिंग के बारे में सुना होगा, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे बोलते हैं इसे। नीलगिरी माउंटेन रेलवे है, कालका शिमला रेलवे है और कांगड़ा घाटी रेलवे है। ये सब क्या है आपकी जो पर्वतीय क्षेत्रों में संचालित होती हैं और इन्हें टॉय ट्रेन करके हम बोलते हैं। मेट्रो रेल प्रणाली की बात करें तो शुरुआत इसकी कोलकाता से हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका ये क्वेश्चन। कहते हैं दिल्ली में इसकी शुरुआत 25 दिसंबर 2002 को हुई थी। मोनो रेल जो है वो मुंबई में चलती है। अनरिजर्व अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जनरल समय सारणी की कुछ जानकारियाँ यहाँ पर, परिवहन रूट का विवरण, जगह स्टेशन की दूरी जो अनारक्षित वाले में होता है उसके बारे में बोला है, ठीक है। यात्रा के दौरान आने वाले स्टेशन और पहुँचने का समय, निर्धारित समय और वहाँ से वापसी का निर्धारित समय। चलिए, तो इतनी बातें जो है बताई गई किसमें, जब हम बात करते हैं इस वाले पॉइंट को लेकर के। फिर यहाँ पर बात आती है आपके जल मार्गों की बात। जलमार्ग की अगर हम बात करते हैं तो थोड़ा सा इसके बारे में चलिए जान लेते हैं। कहते हैं कि लंबी दूरी तथा भारी सामानों को ढोने के लिए हम वाटरवेज सबसे सस्ता साधन होता है। ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, अंतर्देशीय भी हैं और समुद्री मार्ग इन्होंने यहाँ पर बोला हुआ है। कहते हैं अंतर्देशीय जलमार्ग की बात की जाए तो देश के अंदर व्यापार करने के लिए किया जाता है। ऐसी नहरें जो है, झीलें हैं, नदियां हैं, इसमें शामिल होती हैं जो नौगम्य होती हैं। नौगम्य मतलब क्या होता है कि गम्य मतलब वही जाना चलना और नौ, नौका गमन के लिए जो यहाँ पर आसानी से हम क्या कर सकें, आवागमन परिवहन हो सके। और इसके उदाहरण में कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, जैसे इलाहाबाद से हल्दिया की अगर हम बात करें तो ये गंगा नदी है जो हमें देखने को मिलेगी, जो परिवहन कहीं ना कहीं उपलब्ध कराती है। सदिया से धुबरी है आपका, कोल्लम से कोट्टापुरम केरल, तालचेर की अगर हम बात करते हैं वहाँ से लेकर के पारादीप तक ब्राह्मणी नदी है। लखीमपुर से भागा की अगर हम बात करें तो यह है बराक रिवर और काकीनाडा से जो है पौंडीचेरी, ये भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम आपको बता दें जब वाटरवेज की बात होती है तो कुछ इस तरीके से ये परिवहन, अंतर्देशीय परिवहन जो है वो जो है प्रोवाइड कराते हैं। वहीं अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग की अगर हम बात करें तो सदैव इसका प्रयोग दो देशों के बीच में व्यापार के लिए किया जाता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि कौन कौन से, तो यहाँ पर ज़रा इससे गौर करिएगा। कुछ अंतर्राष्ट्रीय पत्तन के नाम यहाँ पर बताए हुए हैं कि कौन कहाँ कहाँ पे है। कांदला जो है गुजरात में है, न्हावा शेवा पत्तन जो है वो मुंबई में मिलेगा, मार्मुगाओ या मार्मागाओ लिखा है, मार्मुगाओ जो है गोवा में है, न्यू मैंगलोर जो है वो कर्नाटका में है, कोची केरल में, तूतीकोरिन तमिलनाडु, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश और पारादीप की बात करते हैं तो उड़ीसा में है, वेस्ट बंगाल में जो है वो हल्दिया आपको देखने को जो है वो मिलेगा। भारत की सबसे लंबी नहर जो है वो आपकी इंदिरा गांधी नहर है। केरल के लोग वहाँ के लैगून में परिवहन के लिए वल्लम और फेरी बहुत इंपॉर्टेंट है, वल्लम बोलते हैं और फेरी बोलते हैं। क्या क्या बोले? वल्लम और फेरी नामक छोटी नाव का उपयोग करते हैं। ये चीज़ नोट कर लीजिए। कहाँ के लोगों की बात की गई है? केरल की बात की गई है, ठीक है। कालीकट तट वाला ही है ये, बिल्कुल वही है आपका। आगे यहाँ पर हम वायु मार्ग को लेकर के बात करें तो बीसवीं सदी के आरंभ में विकसित यह परिवहन का सबसे तीव्र मार्ग है। ईंधन की लागत और अधिक होने के कारण जो है वो सर्वाधिक महंगा साधन है और ये क्या करता है, आपको दुर्गम क्षेत्रों में भी लेकर के जाता है। वायु मार्ग आप जानते हो सबसे महंगा होगा। 1911 में वायु परिवहन की शुरुआत हुई। इलाहाबाद से नैनी के बीच में डाक सेवा, डाक सेवा के रूप में जो है इसको देखने को मिला था। भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब हुआ तो वो उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। शुरुआत 1911 में। प्रारंभिक समय में एयर इंडिया अंतर्राष्ट्रीय और इंडियन एयरलाइंस घरेलू और पड़ोसी देशों को हवाई सेवा उपलब्ध कराता था। तो कौन-कौन था? एयर इंडिया था और इंडियन एयरलाइंस। जरा ध्यान दीजिएगा इस पर। लेकिन इस समय अगर मैं बात करूं, बाद में क्या हुआ, जो एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस है इसे ऐसे में इस जो है विलय कर दिया गया और संयुक्त रूप से इसे जो है एयर इंडिया ही कहा गया, जो घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों ही प्रकार की वायु सेवाएं जो है वो उपलब्ध कराता है। अभी आप देखिएगा निजी कंपनीज़ की कितनी सारी आ गई हैं ऐसे में, है नहीं, पता नहीं कौन सी स्पाई स्पाइस जेट और ये वो आप देखते होगे, इंडिगो के बारे में आपने देखा होगा, है गो एयर और पता नहीं कौन कौन सी आ गई हैं ऐसे में। आकाशा एयरलाइन हम जब बात करते हैं, ठीक है, ओके। जेट है आपका, देखिए विस्तारा हो गया, एयर एशिया हो गया आपका, लुफ्थांसा करके हो गया, ठीक है। पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड तेल और प्राकृतिक गैस आयोग को इसकी अपतटीय संक्रियाओं और देखिए उसके बारे में बताया हुआ है कि पूर्वी उत्तर पूर्वी राज्य के बारे में बात करें, जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, इन सभी में क्या करता है आप देखिए ना, माता जी के दर्शन करने जाते हैं तो ये वहाँ पर आपको क्या हेलीकॉप्टर की सुविधा आपको देखने को मिलती है, है ना। तो वहाँ पर जो इस तरीके का की अवेलेबिलिटी जो प्रोवाइड करा रहे होते हैं वो किस कुछ इस तरीके के हेलीकॉप्टर होते हैं। भारत के कुछ प्रमुख यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे जो है वो बताए गए हैं।
सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है दमदम कोलकाता में आपको मिलेगा। मीनाम्बक्कम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा चेन्नई। राजीव गांधी इंटरनेशनल आपका जो है ये कहाँ पे है? हैदराबाद, दिल्ली का आपका इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल की अगर हम बात करते हैं तो ये मुंबई में हमें मिलेगा। अबू धाबी की यात्रा एक महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर लिखा हुआ है अबू धाबी की यात्रा से लेकर के, तो इसे भी यहाँ पर थोड़ा सा जान लेते हैं। अबू धाबी की यात्रा, अब ये इसमें क्या बताना चाह रहे हैं गौर करिएगा। चलिए इसे अभी चारों परिवहन के बारे में हम बात कर चुके हैं। अबू धाबी की जो यात्रा है इसे हम अपने अगले वीडियो में बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अबू धाबी की यात्रा क्या है और यहाँ पर जब हम पर्यटन को लेकर के बात करते हैं, टूरिज्म, पर्वतारोहण, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, अपने अगले वीडियो में पढ़ेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, वंदेमातरम्।